जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari. थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर ले। हाँ जी, तो सब कल चंदौली उत्तर प्रदेश में एक बड़ी अजीबोगरीब घटना हुई है। चंदौली जो है वो वाराणसी के बगल वाला जिला है। पहले वो जो मुगलसराय रेलवे स्टेशन होता था ना, वो एक बहुत बड़ा जंक्शन है बनारस के बगल में, the biggest yard of the Indian railway, वो जिला चंदौली में आता है। तो सब चंदौली का एक गांव है मनराजपुर, वहां पे, पे एक यादव जी हैं। वो थोड़ा बहुत उनका है, मतलब क्रिमिनल रिकॉर्ड है, कोई बहुत बड़े क्रिमिनल माफिया नहीं है, पर ठीक ठाक सा क्रिमिनल रिकॉर्ड है, जैसे गांव में अक्सर लोगों का हो जाता है। तो उनका नाम है जी कन्हैया यादव। तो कन्हैया यादव जो थे वो जिला बदर थे, तड़ी पार जिनको बोलते हैं। तो सब उनके खिलाफ कोई एनबीडब्ल्यू था, वो तामील कराने या उनको गिरफ्तार करने पुलिस ने उनके घर पे छापा मारा है, दबिश दी, उसको दबिश बोलते हैं। तो बता रहे हैं कि उनके साथ कुछ लेडी पुलिस भी थी और अभी तक अपुष्ट खबरें हैं, कुछ लोग कह रहे हैं साहब दस पुलिस वाले गए थे, कुछ कहते हैं बीस पुलिस वाले गए थे। तो देखिए, आमतौर पे जो पुलिस की जो मॉडस ऑपरेंडी होती है ना, काम करने का जो ढंग होता है, आमतौर पे पुलिस वाले फोन से काम चला लेते हैं, अरे भैया थाने में पेश हो जाओ, आपके खिलाफ वारंट है। और 99% लोग खाली एक फोन सुन के ही थाने में पेश हो जाते हैं। ये हमने देखा है गांव में कि कोई कोई बात हुई, पुलिस ने जो है फोन किया और अपने आप घर वाले जो हैं वो संबंधित व्यक्ति को लेकर थाने पहुंच जाते हैं, साथ में चार छह नेता परेता दलाल किस्म के लोग पहुंच जाते हैं, गांव के प्रधान जी पहुंच जाएंगे, एक आध और नेता सपा का भाजपा का, ऐसे लेके पहुंच जाते हैं। तो अगर पुलिस किसी के घर दबिश देने जा रही है और इतनी फोर्स लेके जा रही है तो ये कोई सामान्य मामला नहीं होता है। और ऐसे जब आमतौर पे जब इतनी फोर्स लेके, कुछ लोग तो कह रहे थे अब चालीस लोग आए थे, कुछ कह रहे हैं नहीं बीस लोग थे, कुछ कह रहे हैं दस थे, और एसएचओ स्वयं वहां उदय प्रताप सिंह नाम के एक एसएचओ हैं, सैयद राजा थाना पड़ता है, ये वही एरिया है विधानसभा सुशील सिंह, ब्रजेश सिंह के माफिया भतीजे, उनका इलाका है ये, वो एमएलए वहां के। तो सब पुलिस का वर्जन यह है कि हम वहां गए तो हमको कन्हैया यादव नहीं मिले, हम लौट आए। कन्हैया यादव के हैं सब चार लड़के दो लड़कियां। कन्हैया यादव थे जिला बदर सो कॉल्ड।
तो कल परसों उनके एक और लड़के को जो है पुलिस ने अरेस्ट कर लिया था और वो बताते कि छोटा लड़का जो है जमानत कराने गया था और तब तक पुलिस को सूचना मिली होगी कि वो जो जिला बदर अपराधी है कन्हैया यादव, उस पर गुंडा एक्ट वगैरह लगा हुआ है, तो वो जो है घर पे ही है, ऐसा पुलिस को कोई सूचना थी, तो इसलिए उन्होंने उस पर दबिश दी थी। तो सब उसके बाद आरोप ये लगा कि घर पे कोई मर्द नहीं था और पुलिस वालों ने वहां दो लड़कियां थी, एक गुंजा और एक का नाम ऐसे कुछ निशा टाइप का कुछ नाम है, यस ऐसे ही निशा या ऐसे कुछ नाम है, मैं अभी चेक करके बता देता हूं सब। गुड़िया, घर का नाम गुड़िया। तो गुंजा और गुड़िया, गुंजा 18 वर्ष, गुड़िया 22 साल। तो अब पुलिस जो है जाते ही लड़कियों को ताबड़तोड़ पीटने लग गई। छोटी लड़की ने बयान दिया कि 10 आदमी तो हमको पीट रहे थे, जिसमें एक महिला पुलिस भी थी, और 10 जवान जो है लड़की को पीट रहे थे। और लड़की अंदर कमरे में बंद थी और जोर जोर से चिल्ला रही थी। थोड़ी देर बाद लड़की के चिल्लाने की आवाजें बंद हो गईं और उसके बाद पुलिस वाले सब चले गए। ये छोटी वाली लड़की के बयान है गुंजा के। और फिर जब मैं कमरे में गई तो दीदी जो है पंखे से लटक रही थी। फिर मैंने वो दीदी को लटकती हुई को पंखे से उतारा। ये उसने बयान दिया है और ऑन कैमरा दिया है। लल्लन टॉप का एक रिपोर्टर जो है उसने वो बयान लिया है, मैंने यूट्यूब पे देखा है, आप भी देख लीजिए। ये कोई हवा हवाई बातें नहीं हो रही है। गुंजा ने लल्लन टॉप को बकायदा ऑन रिकॉर्ड कैमरा पे ये बयान दिया है। और साहब फिर हुआ क्या कि पुलिस वालों ने मार कर मेरी दीदी को पंखे से लटका दिया और ये पूरा तमाशा 30-40 मिनट तक चलता रहा। खैर साहब अब तो हत्या हो गई और उसके बाद बहुत बवाल हो गया और देश में एक मीडिया है उसने तुरंत यूपी में जंगल राज घोषित कर दिया। हमारे टिप्पू भैया हैं अखिलेश यादव जी, उन्होंने आजकल वो अपराधनामा छापते हैं, उन्होंने भी यूपी में तो एकदम जंगल राज है साहब, इस तरह घुस के पुलिस लड़कियों को मार देती है, सब इस प्रकार के पुलिस पे आरोप लगे।
उधर एसएचओ का यह कहना कि हम बेशक दबिश मारने गए थे पर ऐसी कोई घटना नहीं हुई थी और कन्हैया यादव जो हमको नहीं मिला तो हम चले आए। अब लड़की सच बोल रही है या पुलिस सच बोल रही है तो जांच का विषय है। अब सब जब जब हत्या हो गई या किसी की मृत्यु हो गई और नेचुरल डेथ नहीं है तो पोस्टमार्टम जरूर होगा। तो अब एसएसपी साहब वहां पहुंचे, आईजी साहब वहां पहुंचे और उन्होंने लड़की को साहब वो पोस्टमार्टम के लिए भेजा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट की जो प्रथम दृष्टया पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है वो सुन लीजिए, वो भी पूरा नेट पे है और सब कुछ है, आप देख लीजिएगा। वो कहते हैं कि साहब there are no external और इंटरनल इंजरी मार्क्स। जिस लड़की को दस पुलिस वाले बेतहाशा मार रहे थे उसके शरीर पर कोई इंजरी का मार्क नहीं है। तो भैया कैसे मार रहे थे? पंख वंख की कोई छड़ी थी, फूल थे, किस चीज से मार रहे थे आखिर दस पुलिस वाले, और लड़की चिल्ला भी रही थी, इसके बावजूद कोई इंजरी मार्क नहीं। हाँ, एक हल्का सा बता रहे स्क्रैच यहां है, यहां कहीं हल्का सा नाखून नाखून टाइप के लग जाने का, और एक उसको आप एब्रेशन बोलते हैं, हल्का सा छिल जाना जो है, और वो जो छिला है उसका जो उन्होंने डायमेंशन बताया है, जो उसके मेजरमेंट बताया है, point five centimetre, point five centimetre इतना होता है जैसे जो गेहूं का दाना होता है ना, चावल का दाना, वो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है। एक सेंटीमीटर इतना सा होता है, इतना सा, उसका आधा, मतलब वो यहां पे लेफ्ट जॉ पे लगभग यहां पे एक हल्का सा, एक छोटा सा एक कट यहां है और एक स्क्रैच, खरोंच का निशान है। ये दो इंजरी मार्क्स हैं एक्सटर्नल, इसके अलावा इंटरनल भी कोई इंजरी मार्क नहीं है। और पोस्टमार्टम ने प्रथम दृष्टया कॉज ऑफ डेथ अभी तक का जो हुआ है उसमें अननोन बताया है कि अभी स्पष्ट नहीं हो रहा है कि मृत्यु लड़की की कैसे हुई है। विसरा जो है फर्दर एग्जामिनेशन के लिए, जो पेट में जो है ना भोजन वगैरह इत्यादि होता है, उसको फर्दर जांच के लिए भेज दिया गया। उसका एनालिसिस होगा तो उसका जब वो ब्लड ब्लड का एनालिसिस होगा, जहर था, क्या था, कैसे था, तो सब ये रिपोर्ट है कि लड़की मृतका के शरीर पर कोई एक्सटर्नल इंजरी के मार्क्स नहीं है। अच्छा, अब आधे हमारे देश में तो पुलिस वुलिस बहुत तेज होती है, पुराने ज़माने में तो कुछ की कुछ पोस्ट पोस्टमार्टम रिपोर्ट बन जाया करती थी, पर आजकल तो अब इतना ज़्यादा, चूंकि सोशल मीडिया का ज़माना है और वैसे भी बहुत ज़्यादा पब्लिक में भी जागरूकता आई है, तो अब there is a panel of doctors जो कि पोस्टमार्टम करता है। तो तीन डॉक्टर्स के पैनल ने जिला अस्पताल में पोस्टमार्टम किया है, पहली बात। दूसरी बात ये कि पोस्टमार्टम की वीडियो रिकॉर्डिंग होती है, और जब मृतका मृतक मृतका तो वो तो now it's a body, और डॉक्टर्स के लिए तो it's a very common thing, तो वो तो बॉडी का पूरा पूरे शरीर का उसको कपड़े उतार कर निर्वस्त्र कर कर पूरी बॉडी का मुआयना होता है, जिसमें सेक्सुअल असॉल्ट तो नहीं हुआ, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स में वेजाइना इत्यादि में कोई इंजरी तो नहीं है, कोई पेनिट्रेशन तो नहीं है, कोई एक्सटर्नल इंटरनल इंजरी मार्क्स तो नहीं है, ये सारा कुछ देखा जाता है। और इसके अलावा बाकायदा पूरे पोस्टमार्टम की, मतलब जब जब कट लगता है ना, यहाँ से लेकर पूरा पेट का पूरा एक लंबा कट मारा जाता है और पूरे शरीर को खोल के फिर अंदर के सारे इंटरनल पार्ट्स चेक कर किए जाते हैं कि लंग्स की क्या पोजीशन थी, कि लंग्स में ब्लड तो नहीं था, हार्ट की क्या पोजीशन थी, हार्ट अटैक होता है तो उसके अलग वो फॉरेंसिक साइंस है पूरी, पोस्टमार्टम की एक पूरी साइंस, पैथोलॉजिकल साइंस होती है कि अगर हार्ट अटैक से डेथ हुई होगी तो यहाँ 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 ब्लड मिलेगा, आर्टरीज में ये पोजीशन होगी, आर्टरीज में यहाँ यहाँ ब्लड जमा होगा, वो सब मेडिकल बात है। अगर गला घोटने से मृत्यु हुई है या मुंह पे तकिया रख के मारा गया है तो उसके अलग सिम्टम्स होते हैं। मतलब एक एक चीज मेडिकल साइंस पकड़ लेती है और उसकी बाकायदा वीडियोग्राफी कराई जाती है। आज मेरी दो डॉक्टर से भी बात हुई है, एक डॉक्टर साहब तो ऐसे हैं जो कि खुद पोस्टमार्टम्स करते हैं, उन्होंने मुझे बताया कि आजकल तो एक एक बॉडी ऑर्गन जो है वो बता देता है कि उसके साथ क्या छेड़छाड़ हुई है। अच्छा, उसके बाद वो कहते हैं कि साहब अगर आपने पिटाई तो खैर बहुत बड़ी बात है, वो कहते हैं ना बेल्ट से मार रहे थे, अगर आप किसी लड़की, एक मजबूत आदमी किसी लड़की या किसी व्यक्ति के हाथ को ऐसे कस के मजबूती से ऐसे पकड़ लेना, सिर्फ पकड़ ले थोड़ी देर के लिए, तो स्किन पे उसके भी दाग पड़ जाते हैं। हल्की सी कहीं चोट, अगर आपने एक थप्पड़ भी किसी को मार दिया तो स्किन बता देगी कि यहां जोर से थप्पड़ मारा गया है। घूसा तो खैर बड़ी चीज होती है, डंडों और बेल्ट से पिटाई तो छुप ही नहीं सकती, उसको तो पूरा पूरा शरीर पे नील पड़ जाते हैं, इंटरनल जो है ब्लीडिंग्स होती हैं, बहुत मतलब दुनिया भर के जो है उसके इंजरी मार्क्स होते हैं। तो सब मृतका के शरीर पर एक भी इंजरी मार्क नहीं पाया गया है, जो बताया जो पाया गया वो उससे मृत्यु नहीं हो सकती, वो क्लियर हो गया। दूसरी चीज है, यदि मृतका को पंखे से लटकाया जाएगा, चाहे वो मारने के बाद लटकाया जाए या जीवित को लटका दिया जाए जिसकी उसकी फांसी लगने से मृत्यु होती है, तो उस केस में भी यहां पे गला घुटने के और वो जो टाइट, वो भी वो बता रहे हैं कि साड़ी से जो उसको लटकाया गया था, तो साड़ी के मार्क्स, उसके बाद साड़ी में उस मृतका की डेड स्किन के अवशेष, डीएनए के अवशेष, वो सारी चीजें फॉरेंसिक उसमें हो जाती हैं, वो पकड़ में आ जाती हैं।
तो साहब पोस्टमार्टम रिपोर्ट कहती है कि मृतका को लटकाने के कोई प्रमाण नहीं मिले हैं शरीर पे पोस्टमार्टम में, जबकि वो लड़की गुंजा जो है छोटी बहन, वो कहती है कि मैंने मैंने देखा कि दीदी जो है पंखे से लटक रही थी, उसने बाकायदा वो पंखा दिखाया भी है, और उसके बाद मैंने उसको, उस लटकती हुई लड़की को, अपनी बहन को मैंने उतारा। आप ये बताओ साहब, वो पोस्टमार्टम, वो आप लल्लन टॉप के वीडियो में देख लीजिएगा, मुश्किल से 40-45 किलो की वो लड़की है, 18 साल की, पतली दुबली सी, एक 50-55 किलो की डेड बॉडी लटक रही है, उस पर गांठ लगी हुई है गर्दन में। एक लड़की कुर्सी पे, प्लास्टिक की कुर्सी पे चढ़ के एक डेड बॉडी को उतार लेगी? आपको ये स्टोरी पे विश्वास होता है? मैं तो कहता हूं कि साहब हमारे जैसे हट्टे कट्टे 2-3 लोग भी लग जाएंगे ना, तो भी उसको, हमको भी उतारना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वो लटका हुआ है और पूरा वजन है, तो वो गांठ इतनी टाइट है कि वो गांठ ऐसे, आप, आप अपने सब्जी का लिफाफे की गांठ तो खुलती नहीं है सिंपल, तो जो लटका हुआ है 50 किलो का वजन जिस गांठ पे, वो गांठ कैसे खुल गई और उस लड़की ने कैसे? और अब तक गांव का कोई चश्मदीद गवाह आया नहीं है जिसने ये कहा हो कि हाँ हमने भी देखा वो डेड बॉडी जो है पंखे से लटकी हुई थी। और ऐसा भी कोई व्यक्ति सामने नहीं आया जिसने बोला हो कि हाँ मैंने गुंजा की मदद की डेड बॉडी नीचे उतारने में। और हालांकि अगर डेड बॉडी थी तो उसको उतारना ही नहीं चाहिए, वो तो एविडेंस से छेड़छाड़ हो गई ना, पुलिस आएगी वो उतारेगी, वो सारी कार्रवाई करेगी। खैर साहब, उसके बाद उसके भाई ने ये आरोप लगाया है कि मेरी बहन का रेप हुआ है, जबकि गुंजा कहते कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं हुई है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में किसी प्रकार की सेक्सुअल असॉल्ट की कोई चर्चा नहीं है, कोई कोई ऐसा कोई एविडेंस नहीं मिला है। पुलिस पार्टी ये कहती कि साहब जब हम गए थे तो हमने बाकायदा उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग कराई है, की है खुद, जब हमने वो रेड की है तो उनके घर पे हमने उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की है और वो उन्होंने अपनी वीडियो रिकॉर्डिंग अपने बचाव में अपने एसएसपी को Sayadraja police ने सौंप दी है। Sayadraja police के एसएचओ उदय प्रताप सिंह के खिलाफ प्राथमिक कार्रवाई करते हुए जिला प्रशासन ने उनको जो है सस्पेंड करके लाइन हाजिर कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है और उन पर जांच बैठा दी गई है और गैर इरादतन हत्या का एक मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। तो ये सब जितनी ये इस टाइप का जो सस्पेंशन कर देना या गैर हत्या का मुकदमा लगा देना, ये तो होता है पब्लिक को गुस्स, पब्लिक के गुस्से को फौरी तौर पे शांत करने के लिए इस प्रकार की कार्रवाई कर दी जाती है। उसके बाद 2-4 दिन में इन्वेस्टिगेशन हो गई और इन्वेस्टिगेशन में वो सारे आरोप या तो सच्चे पाए जाएंगे या झूठे पाए जाएंगे। सच्चे पाए जाएंगे तो सब एसएचओ साहब और वो जो पुलिस पार्टी थी वो 302 या गैर इरादतन हत्या 304 इत्यादि धाराओं में जेल चले जाएंगे, उन पर हत्या का मुकदमा चल जाएगा। अगर वो विवेचना में सही पाया जाता है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं हुई थी, लड़की पे के साथ कोई मारपीट हुई या नहीं हुई, नहीं हुई थी तो वो पुलिस पार्टी बरी हो जाएगी, उसको क्लीन चिट मिल जाएगी। तो अब सब बात यह कि एक पक्ष आरोप कुछ लगा रहा है, पुलिस जो है अपना काम करने गई थी वो कुछ बोल रही है। अच्छा, इस प्रकार की घटनाएं रोज होती हैं, तो इसका हल क्या है आखिर? पुलिस को अपना काम करना है। जब मैंने एक पुलिस एक इंस्पेक्टर साहब से आज बात की तो उसने कहा जी देखो, नौकरी करना इतना आसान नहीं होता और हम कोई पागल नहीं हैं कि हम जाते ही और वह अपराधी अगर नहीं मिला तो लड़कियों को पीटने लग जाएंगे। ऐसा कोई पुलिस वाला नहीं करता है, सबको अपनी नौकरी बहुत प्यारी है। और मैंने पूछा आखिर फिर भी ये बवाल होता क्यों है? कहता जी आमतौर पे अगर हम किसी सचमुच के हार्डन्ड क्रिमिनल को पकड़ने जाते हैं ना, तो उसके घर की पूरी औरतें, लड़कियां आके पुलिस से भिड़ जाती हैं और पूरी कोशिश करते हैं कि अपराधी को हम पकड़ने न पाएं और अपराधी को भगाने की कोशिश करती हैं और बाकायदा फिर घर की औरतों के साथ पुलिस पार्टी का पूरा एक युद्ध होता है। आपने ऐसे बहुत सारे वीडियोस देखेंगे। मैंने तो एक वीडियो ऐसे देखा जहां पे घर की औरतों ने जबरदस्ती अपने खुद के कपड़े फाड़ दिए। मैंने पाकिस्तान का एक वीडियो देखा था, वो बहुत वायरल हुआ था, जिसमें सात आठ चोर किस्म की औरतें एक शोरूम में घुस गई। जब उस दुकानदार ने उन उनको रोकने की और पकड़ने की कोशिश की तो उन्होंने फटाफट फटाफट सात आठ लड़कियों ने, जिसमें एक, एक एकदम यंग लड़की थी, उन्होंने अपने कपड़े उतार दिए और पूरी तरह निर्वस्त्र हो गई। वो पंजाब के किसी शहर का एक वीडियो है, आपको यूट्यूब पर भी मिल जाएगा। और फिर वो सरेआम सौ दो सौ मीटर नंगे होके भागते फिरी। उसके बाद हुआ कि साहब बहुत अत्याचार हो रहा है, बहुत अत्याचार हो रहा है। इसी तरह राजस्थान पुलिस का एक केस है जहां पे एक परिवार जो है पुलिस के साथ उसका कोई डिस्प्यूट था, उसने अपने उसकी घर की सारी औरतें सड़क पर सरेआम निर्वस्त्र हो गई। पुलिस जो है उनको जबरदस्ती कपड़े पहना रही है और वो कपड़े उतार उतार के फेंक रही हैं। तो सब जब पुलिस दबिश देने जाती है तो पुलिस को ऐसे बहुत सारे केसेस का सामना करना पड़ता है। और जो ये लोग कहते हैं ना कि जनता तो बेचारी बहुत निरीह है, हम ये नहीं कह रहे कि पुलिस एट्रोसिटीज नहीं होती या पुलिस बहुत रिस्पॉन्सिबली काम करती है, मैं ये कतई नहीं कह रहा हूं। पर जब अपराधी को पकड़ने पुलिस जाती है तो पुलिस को भी बहुत कुछ झेलना पड़ता है और अपराधी के घर वाले भी इतने शरीफ होते नहीं हैं जितना फिर वो पॉलिटिकल पार्टीज और पत्रकारों के सामने या मीडिया के सामने, टेलीविजन के सामने नाटक करते हैं। अब साहब बात यह कि हो सकता है लड़कियां सही कह रही हैं, पीड़ित परिवार का बयान सही है, पुलिस बहुत दुष्ट है, बहुत हरामी है, हो सकता है। या हो सकता है कि यह झूठी स्टोरी हो, ऐसा कुछ नहीं हुआ, लड़की कैसे मरी है अगले दो तीन दिन के इन्वेस्टिगेशन में पता लग जाएगा, उसको किसी ने नहीं मार के लटकाया, वो लटकी थी ही नहीं, अब तक का जो एविडेंस आया है। तो सब इसका हल क्या है? मैंने हमेशा ऐसे जब भी कोई केस डिस्कस करता हूं तो साहब इन सभी समस्याओं का एक तरीका है बॉडी कैम।
ऐसे प्रत्येक व्यक्ति को, सिर्फ पुलिसमैन को नहीं, ऐसा प्रत्येक व्यक्ति जो पब्लिक डीलिंग की नौकरी करता है या किसी ऐसी कुर्सी पर बैठता है जहां पर रिश्वतखोरी या पब्लिक के साथ मिसबिहेव करने के चांसेस हैं, जैसे फॉर एग्जांपल रेलवे का टीटी, उसके शरीर पर धारण करने वाला बॉडी कैम, एक शरीर पर लगा हुआ कैमरे को अनिवार्य कर दीजिए। प्रत्येक पुलिस वाला जो सड़क पे, फील्ड में, समाज में, अपने थाना क्षेत्र में ड्यूटी कर रहा है, अगर वर्दी पहनेगा तो वर्दी के साथ ऑटोमेटिकली एक बॉडी कैम फिट रहेगा। अगर आप चौराहे पे ड्यूटी कर रहे हैं तो आपके शरीर पर बॉडी कैम होगा और आपके साथ होने वाली प्रत्येक घटना, आपकी प्रत्येक बातचीत, आपकी प्रत्येक गतिविधि को रिकॉर्ड करेगा। क्या आपने किसको जो है छोड़ दिया, किससे सौ रुपये लेके छोड़ दिया, किसने आपसे बदतमीजी की, आपने जब लाइसेंस मांगा तो गाली उसने दी, या किसने आपको सौ रुपये ऑफर किया कि सर सौ रुपये ले लो, मेरा चालान मत करो, या आपने चालान की धमकी देकर पैसे वसूलने के लिए ही उसको रोका था। ये सारा कुछ आपके बॉडी कैम में रिकॉर्ड हो जाएगा। और एक बात बताइए ना, इतना बड़ा देश है, एक ये छोटा सा रिफॉर्म, बॉडी कैम में कितने पैसे लग जाएंगे? और चरणबद्ध तरीके से एसएचओ साहब को ही कम से कम बॉडी कैम दे दो हर थाने के, सभी इंस्पेक्टर्स को दे दो, सभी जो भी एक स्टार दो स्टार वाले उनको दे दो, फिर धीरे धीरे मुंशियों को दे देना। सब इस प्रकार के आरोप प्रत्यारोप तभी खत्म होंगे, सच्चाई तभी सामने आएगी और सचमुच का रिफॉर्म तब होगा जब प्रत्येक कर्मचारी, प्रत्येक वह व्यक्ति जो पब्लिक डीलिंग कर रहा है उसके शरीर पे बॉडी कैम होना चाहिए। 99% समस्याएं अपने आप वो बॉडी कैम की वजह से हल हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि अब कोई आपको देख रहा है, अब आप अपनी मनमानी नहीं कर सकते। अब यदि वो उस एसएचओ साहब ने और उस पूरी पुलिस टीम ने जो वहां दबिश देने गई थी, उनके शरीर पे अगर बॉडी कैम होते तो वो कन्हैया यादव का परिवार सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, एक सेकंड में पता लग जाता, लग जाता ना। तो सब ये कल की घटना है, आज इस पर बहुत बवाल रहा सारे देश पे। अभी एक दो दिनों में अपने आप ही स्थिति क्लियर हो जाएगी। जब अब इसकी जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट के जब विसरा की रिपोर्ट आ जाएगी और पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी तो अपना आप इसमें दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। तो इस घटना पे हम अपनी नज़र बनाए रखेंगे। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्दी फिर से अगली वीडियो में मिलते हैं। आज मैं जलंधर से फिर मनाली जा रहा हूँ, कल सुबह मनाली में पहुँच के फिर से मनाली में मिलते हैं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.